हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी फ्रेंड्स का आपके अपने पसंदीदा YouTube channel dear sir English में। और आज की जो स्टोरी है बहुत ही ज्यादा एक शानदार स्टोरी है और एक अजीब स्टोरी है, आप ये भी कह सकते हैं द स्टोन सूप। तो आपने सूप तो बहुत सुने होंगे लेकिन स्टोन वाला नहीं सुना होगा, पत्थर का सूप कभी नहीं पिया होगा। सूप है ना, शोरबा जिसको हम लोग बोलते हैं, वो नहीं पिया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्टोरी को। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स में भी जरूर शेयर करिए, so that your friends can get lot of benefit how to read English. चलिएगा, once there lived a pretty woman, तो वंस मीन्स एक बार, देयर लिव्ड रहती थी, वर्ब की सेकेंड फॉर्म में पास्ट इंडेफिनिट टेंस हो जाएगा। प्रेटी मीन्स होता है सुंदर सी वुमन, तो ये आपका एडजेक्टिव हो जाएगा, है ना। वुमन जो थी वो कैसी थी, प्रेटी सी मीन्स आपका ये नाउन हो जाएगा, है ना। इन अ बिग हाउस, और बड़े से घर में रहती, ये भी आपका नाउन है। इसके अलावा ये आपका एडजेक्टिव हो जाएगा। तो ये नाउन मतलब एक बिग घर में रहती, बहुत बड़े से घर में रहती थी। सी मीन्स वाह, वाज मीन्स थी वेरी रिच, तो बहुत रिच थी, बहुत पैसे वाली थी। बट माइजर, पैसे वाली तो थी लेकिन कैसी थी, बड़ी कंजूस थी। माइजर मीन्स होता है कंजूस, तो बहुत ज्यादा कंजूस होना, ठीक है। सी हैड नो फ्रेंड्स, उसका कोई मित्र भी नहीं था, बिकॉज क्योंकि शी वाज वेरी मीन, क्योंकि वो बहुत ज्यादा मीन थी, तुच्छ थी, है ना। जैसे बहुत आप लोगों ने, बहुत सारे लोग आपके भी लाइफ में मिले होंगे जो बहुत ज्यादा मीन मेक करने वाले होते हैं, मतलब बहुत छोटी बुद्धि वाले कह सकते हैं ना, हर चीज में कहीं ना कहीं अपना दिमाग चलाते हैं, मीन बहुत ज्यादा नीच कह सकते हैं, ठीक है, नीच। वन डे, एक दिन, अ पुअर गर्ल, एक पुअर मीन्स बहुत बेचारी एक गर्ल जो थी, लड़की थी गरीब, कैम, कम की सेकेंड फॉर्म लगा हुआ है, कैम मीन्स आती है टू हर हाउस, उसके घर पर। एक गरीब ये जो लड़की थी ये इसके घर पर आ जाती है। She ask for some food, और सी मीन्स वह, आस्क मीन्स डिमांड करती है, मांगती है, फॉर सम फूड कुछ भोजन, कि भाई मुझे भी कुछ खाने के लिए दे दो। तो ये कहती है टू द वुमन सेड, तो उस वुमन ने कहा, उस लेडी ने कहा जो कि बड़ी सुंदर थी, है ना, I have only one slice of bread, तो मेरे पास I have one slice of bread. देखिएगा स्लाइस ऑफ ब्रेड होता है पूरा, जो ब्रेड का ये पूरा स्लाइस होता है, पूरा टुकड़ा होता है, उसको बोलते हैं, ठीक है, स्लाइस ऑफ ब्रेड, है ना। I will get that for you, चलिए ठीक है, आई विल गेट मैं लेकर के आया हूँ, दैट मीन्स इसको, फॉर यू तुम्हारे लिए, तो मैं इस तुम्हारे लिए ही लेकर के आया हूँ, ये तुम्हारे लिए है। द मीन वुमन, ये जो मीन तुच्छ नीच जो वुमन जो थी, gave her a slice of bread, तो ये स्लाइस दे दे, टुकड़ा देती थी ब्रेड का। Thank you said the girl, उस लड़की ने उसको धन्यवाद दिया। एंड एट, ईट की सेकेंड फॉर्म है एट, ईट एट ईटन, क्या है, ईट और इसके बाद में एट और ईटन ठीक है? ये थ्री फॉर्म्स होती हैं फ़र्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्म्स ठीक है? तो सी मीन्स उसने, उस गर्ल ने एट मीन्स खा लिया अ स्मॉल पीस एक छोटा सा टुकड़ा खा लिया। अब देखिएगा आगे क्या होता है, आगे की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है? हैव यू सम सूप तो उसने देखे bread taste good with soup asked the girl उस लड़की ने फिर डिमांड की, मांग की और कहा, लड़की ने क्या कहा? हैव यू सम सूप क्या आपके पास में कुछ शोरमा सूप है या नहीं? ब्रेड टेस्ट क्योंकि ब्रेड जो होते हैं टेस्टी लगते हैं ना टेस्ट वो कहीं ना कहीं अच्छे लगते हैं गुड विद सूप क्योंकि सूप से जो है खाने में उनका थोड़ा टेस्ट अदल हो मतलब थोड़ा अच्छा हो जाता है। नो तो उसने मना कर दिया no I have no soup मेरे पास वही सूप वगैरह तो कुछ भी नहीं है। द वुमन रिप्लाइड वुमन ने रिप्लाई दिया रिप्लाई मीन्स होता है उत्तर तो उसने उत्तर दिया कि नहीं नहीं मेरे पास कुछ भी नहीं है भाई। देन मीन्स तब I then I will teach you how to make stone soup said the girl तो लड़की ने कहा तो देखिएगा उस लड़की ने कहा, क्या कहा? Then I will teach you तो मैं तुम्हें सिखाती हूँ। टीच मीन्स सिखाना यू मीन्स तुमको। I will teach you means आपका फ्यूचर इंडेफिनिट हो जाएगा, मैं तुम्हें सिखाती हूँ how to make stone soup की कैसे स्टोन का सूप बनाते हैं। देखिएगा, ये एक नई रेसिपी इसको इस लेडी को बता रही है है ना, स्टोन सूप की रेसिपी। स्टोन सूप आश्चर्यचकित हो गई लेडी तो। Said the woman in surprise बहुत ही आश्चर्यचकित होकर के उसने पूछा रे ये स्टोन सूप ये क्या चीज़ होती है? ऑफ़ कोर्स वास्तव में, उसने कहा कि वास्तव में सेड द गर्ल्स उस लड़की ने कहा ऑफ़ कोर्स वास्तव में होता है। We will make stone soup we means हम लोग विल मेक हम लोग बनाएँगे स्टोन सूप हम अभी जो है स्टोन सूप ही बना करके अभी तुम्हें खिलाते हैं, अभी बनाते हैं ना। तो उस जो है लड़की ने कहा। चलिए भैया आप लोगों को भी आज खिलाते हैं पिलाते हैं कैसा स्टोन सूप होता है ना उसको। Both of them went into the kitchen both means दोनों ऑफ़ देम उन दोनों वो दोनों ही जो है देखिएगा ये लेडी भी आ गई और ये भी दोनों ही आ जाते हैं वेंट मीन्स चले जाते हैं इनटू मीन्स के अंदर द किचन तो देखिए इन और इनटू में क्या अंतर होता है? इन और इनटू में है ना, इन और इनटू में, ठीक है। इन और इनटू की अगर बात करें तो देखिएगा जब कोई बाहर से अंदर की तरफ़ आता है या फिर कोई व्यक्ति ऑलरेडी इन मतलब विदाउट एनी मूवमेंट अंदर ही होता है तो उसको इन करते हैं, ये आपका इनटू होता है जब बाहर से अंदर कोई आए तब, ठीक है, मूवमेंट करते हुए उसके लिए। The girl put a pan, तो उसने जो पेन जो था पेन को रखा ये है ना ऑन द गैस स्टोव, तो गैस स्टोव पर उसने तुरंत पैन रख दिया, फ्राई दन जो है ना, सी पोर्ड सम वाटर, उसने थोड़ा पानी, पोर मीन्स होता उड़ेलना, ठीक है, उड़ेलना होता है डालना। सम वाटर कुछ पानी डाला इनटू द पैन उसी पैन में कुछ पानी डाल दिया। व्हेन द वाटर बॉइल्ड जब पानी कैसा होने लगा बॉयल हो गया, खौलने लगा। She dropped a stone into it उसी में क्या डाल दिया? एक स्टोन डाल दिया, पत्थर डाल दिया। Then she tested the water उसके बाद में देन मीन्स तब सी मीन्स उसने टेस्टेड मीन्स चखा, है ना? जब उसने चखा द वाटर उस पानी को जैसे चखा तो देखिएगा क्या होता है। दिस इज गुड सूप ये तो बड़ा अच्छा वाला सूप है। द गर्ल सेड उस लड़की ने कहा ये तो बड़ा अच्छा सूप है। Are there any potatoes in the house तो आर देयर एनी पोटैटो क्या पोटैटो भी हैं, है ना? इन द हाउस घर में आलू वगैरह रखे हैं क्या? तो देखिएगा कहाँ है कि नहीं। देखो ये लेडी भी इसी काम में लड़की लगा देती है है ना? तो देखते हैं क्या मिलता है, क्या नहीं मिल पाता है। अब द वुमन उस वुमन ने कट मीन्स काटे टू पोटेटोज दो पोटेटो काट लिए and put them into the soup और उनको कहाँ डाल दिया? उसी सूप में जो बन रहा था, उबल रहा था, उसमें डाल दिए। द गर्ल टेस्टेड तो लड़की ने और टेस्ट किया, थोड़ा सा और चखा। The soup again and said पुनः अगेन मीन्स होता है पुनः तो पुनः जब उसने चखा और सेड कहा वेरी गुड ये तो बहुत अच्छा है। आर देयर एनी टोमेटोज क्या तुम्हारे पास में टमाटर वगैरह है क्या? टोमेटोज है, टमाटर, है ना? तो भाई टमाटर और ले आओ। अब देखिएगा, सब डलवा भी ले रही है। The woman cut two tomatoes तो वुमन ने कट मीन्स काट दिए टू टोमेटोज दो टोमेटोज भी काट दिए and put them into the soup वो भी उसमें पानी उसी सूप में डाल दिया। The girl tested the soup again and said फिर दोबारा उसने टेस्ट करके बोली ग्रेट ये बहुत शानदार है। Now the soup will have a delicious taste अब जो सूप का टेस्ट होगा हैव अ डेलिशियस मीन्स बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होगा टेस्ट इसका होगा। इज देयर एनी चीज क्या इसमें कोई चीज़ है? चीज़ है कि नहीं? पनीर वगैरह रखा है? तो देखो पनीर है कि नहीं है, देखो सब लेकर के आएगी अभी, है ना? यस उसने कहा हाँ क्यों नहीं है? सेड द वुमन उस लेडी ने कहा कि हाँ बिल्कुल है मेरे पास में, वो भी है। वुमन बट लेकिन उसने, लेकिन हरी अप जल्दी करो डोंट वेस्ट टाइम लेकिन समय बर्बाद मत करो, जल्दी करो। सेड द गर्ल उस लड़की ने कहा डोंट वेस्ट टाइम अपना समय बर्बाद मत करो वेस्ट मीन्स होता बेकार मत करो। The woman took out a piece तो वुमन ने, औरत ने टुक आउट मीन्स निकाल करके लेके आई पीस एक टुकड़ा लेकर के आती है। ऑफ़ चीज़ ये पनीर का भी टुकड़ा लेके आ जाती है। सी कट इट उस सी मीन्स उसने कट इट इसको काटा and put into the soup और सूप में डाल दिया। द गर्ल टेस्टेड उस लड़की ने टेस्ट किया। The soup again and said कहा give me some salt and pepper ऐसा करो, मुझे कुछ नमक और इसके अलावा मिर्च दे दो। नमक मिर्च और दे दो। The girl put some salt and pepper into the soup तो सूप में फिर दोबारा उसने उसी को इन चीज़ में दोनों को साल्ट को ऐड किया पेपर को ऐड किया।
The girl tasted the soup तो उस लड़की ने टेस्टेड किया, टेस्ट किया द सूप, उस सूप को। There was a big smile on her face, there was a big smile, बड़ी सी मुस्कुराहट थी उसके चेहरे पर। She took out the stone, उसने उस पत्थर को तो निकाल दिया, फ्रॉम द पैन, उस पैन से, एंड सेड, और कहा, the stone soup is very delicious. देखो स्टोन का जो सूप बनता है ना बहुत ही ज्यादा टेस्टी होता है, स्वादिष्ट होता है। लेट्स टेक दिस सूप, ऐसा करो चलो लेकर के चलते हैं सूप को, एंड ब्रेड टुगेदर, सूप और ब्रेड को दोनों को एक साथ खाते हैं चल करके, मजा आएगा। The woman was very happy, तो वुमन जो थी बड़ी खुश हो गई, है ना। She took out a big bread, बड़ा वाला ब्रेड लेकर के आ गई। देन बोथ, और दोनों ने, बोथ ऑफ देम, दोनों ने ही एंजॉयड मीन्स पूरा आनंद लिया, द सूप एंड ब्रेड, और सूप और ब्रेड का आनंद लिया। तो ऐसी लड़की भी होनी चाहिए जिससे कि वो देखो किस तरीके से हर चीज को निकलवा लेती है। तो इस तरीके से इसको कहते हैं इंटेलिजेंसी, है ना। तो किस तरीके से लोग अपने कार्य को कैसे करा सकते हैं, कैसे एबिलिटी कितनी अच्छी हो तो आप अपने काम को बहुत सिंपली करा सकते हैं। So thank you for watching this video, मिलते हैं अनदर वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।